एक बार जोड से जैकरा रहे बोल ये शंकर-भगवान ने की जै हो बिल्कुल जैकरा बुलंद होना चाहिए क्या भी और गलत बोल रहे हैं रावन ने क्या दिया? साच्छात भगवान भोले नात को काईलाज से उठा करके आपके जारखन मेला करके रख दिया जहां कि नगरी वैज नाव के नाम से जाने जाती है देवगर के नाम से जाने जाती है ऐसे पावन पुरी ते धरती से आप लोग बिलोग करते हैं आई है और सौभा की हमारा है कि जहां साचात भगवान भोले नाथ कभी कभी ऐसा होता है कि बाबा मंदिर तक आते हैं और फिर से लोड़ कर कहां चले जाते हैं दरसनिया और वहीं से लाइन लगे हुए रहते हैं सोचिए जितनी कठनाई सुल्तान गन से देवगर जल लेकर आने में नहीं है उससे अधिक कठनाई लाइन में खड़ा होकर जल चड़ाने में है ना दियान देंगे लेकिन फिर भी लोग जल चड़ाते हैं सोचिए आप कहां से विलोम करते हैं आप जिस धर्ती से विलोम करते हैं वहां की धर्ती कितनी पवित्र है है ना और जो लोग लाइन में खड़े होते हैं उसी में एक वक्त सुल्तान गन से जल उठा करके आया और बेचारे लाइन में लग गया इधर उधर कुछ नहीं देखा लाइन में लग गया थोड़ी देर के बाद देखता क्या है कि ठीक थोड़ी दूर पर एक छोटी लाइन है दो लाइन थी जिस लाइन में वो खड़ा था वो बड़ी लाइन थी और देखता क्या है कि सामने में एक छोटी लाइन है सोचा कि इस लाइन में खड़े रहने से बहुत देर हो जाएगी जिल चड़ाने में एक काम करते हम भी छोटी वाली लाइन में चले जाते हैं जैसे छोटी वाली लाइन में जाना चाहा ना मैया वो भक्त बीच में सिपाही डंडा लेकर के पहरा दे रहा था, ड्यूटी दे रहा था वो तुरत हांत पकड़ा खिचा रहा है इदर के दर जा रहा है खड़ा हो गया कहणो है finished आउंखों से आउंसु की धारा भी वह रहा है औरुखनmee फोडे परे जाने ठे दर्द के मारे खड़ा नहीं रहा गया तो वह दर्द के मारे बैठ चाता है और बैठ कर के आउंखों से सूु की धारा बह रहा और कहता है बाबा, बाबा, कि रोभाई छी बाबा, बाबा हो, बाबा हो, रोभाई छी बाबा, हम यंदर ही यंदर कि मैं अपने दर्द में मैं अपना दर्द किस कि सुनाओ यहां मेरा दर्द सुनने वाला है क्यों आपके सिवा आपके दर्वार में जो सिपाही है वो भी नहीं समझता है यूही पाउं में छाले पड़े हैं फोड़े पड़े हैं एक सो पास किलो मिटर की यात्रों में चल करके आया हूँ बाबा क्यों ही सरीन में जलन है उपर से तो डटा भी खाया हूँ बाबा अर बाबा बाबा ये बाबा अर बाबा बाबा कही अलागी हमरो नमबर बाबा बाबा कही अलागी हमरो नमबर रो बैची बाबा हम यंदर ही यंदर बता बाबा बाबा कही अलागी हमरो नमबर हर हर महादेर जैसी हूँ जैसी हूँ बोलबा बोलबा बाद कहा तो बाबा ए बाबा आई लो दुवरिया बाबा या सना लगाई के आई लो तु अरिया बाबा या सना लगाई के सुलता ने गंज से बाबा जालाबा उठाई के महत कहा तो कि ए बाबा आई लो दुवरिया बाबा या सना लगाई के सुलता ने गंज से बाबा जालाबा उठाई के बाबा ए बाबा मैंने सुना है कि आपके दर पे जो भी आया है वो खाली नहीं लोटा है कि बाबा के दरवार में कितने आनि खाख पती गए और लाख पती हो गए बाबा की ऐसी कृपा है कहा तीन लोग बस्ती बसा के आप बसे बिराने में धन्य धन्य हो भोले नात निकोरी नहीं खा जाने में भोले नात ऐसे हैं हमारे वो भक्त कहता है कि कतना के बाबा आहो कतना के बाबा बनाईल हो सिकंदर बता बाबाबा बता बाबाबा कही अलागी हमरो नम्मर आर जिया बबुए बता बाबा कही अलागी हमरो नम्मर किये बाबा कि हमार नम्मर गहिया लागी है दपता गाता है तो हरो दुवर्या बाबा भीडवाया पारुवा अलाइन के लागल वलांगर बहुत नंके लागं बलंब का थारवा ए बाबा और कातना के बाबा ए बाबां हो बाबा और कातना के बाबा ओ कातना के बिगडल बनईल हो मुकदर बाबा कि कातना के बिगडल बनईल हो मुकदर अच्छाईए भोले नात जी के दरवार में आनि कौन अपना नंबर लगाना चाते और मुकदर बनाना चाते और दोनों हाथ उठा देजिए जो जो अपना मुकदर और नमबर लगाना चाहते हैं मुकदर बनाना चाहते हैं दियाने के कहते हैं कि एक हाथ उठाने से अरपन होता है और दोनों हाथ उठाने से समरपन होता है जिनके जिनके मन में समरपन का भावना हो मेरे लिए नहीं अगर मेरे लिए अगर उठाने बर अगर भीया लोग अगर कहेंगे कि हमारे लिए हांत उठादिये तो नहीं उठाईएगा भोले नाथ जी के लिए खैने बाबा संकर के लिए भोले नाथ के दोनू हाथ उपर है और जोर से जैकरा रहे बोल ये संकर भगवाने की और कहना है अर कतना के बाबा हो कतना के पिगडल बनाई हो मुकदर बता बाबा हबा बाबा वहिया लागी हमरो नंबर